सभी को पता है C S I R NET या I I T JAM crack करना ईजी नहीं है, क्योंकि हर साल C S I R NET I I T JAM में कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है। पहले के क्वेश्चन जो थे ईजी आते थे क्योंकि उस समय उतना इन्फॉर्मेशन नहीं था। आजकल इन्फॉर्मेशन बहुत बढ़ गया है और सभी जानते हैं क्या-क्या चीज़ें कहाँ पे, बुक्स बहुत सारी चीज़ें हैं। पर अगर आपको सबसे आगे रहना है तो आपको चाहिए फोकस, डिटर्मिनेशन, डेडिकेशन और गुड स्ट्रेटजी। अपने गोल को अचीव करने के लिए आपको स्टार्ट करना पड़ेगा C S I R NET I I T JAM के प्रिपरेशन आज से ही और अभी से ही। तो फिजिक्स वाला दे रहा है आपको दो batches, Sakar batch for I I T JAM 2024 और Shodh batch for C S I R NET 2024। Sakar batch जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी, ये सब आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं आई I T jam के लिए केवल और केवल दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। ऐसे ही शोध बैच भी आप chemical sciences, life sciences, mathematical sciences और फिजिकल साइंसेस के लिए जो है ले सकते हैं केवल और केवल दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। अभी तक का ये जितने भी आप देखे होंगे, जिन्होंने भी आपको ये बैचेस जो भी आपको करा रहे होंगे, सबसे जो है चीप ये बैचेस हैं जो आप ले सकते हैं। ठीक, अगर आप जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपका गोल है कि 2024 वाला आप पक्का आप उसको निकालें, क्वालिफाई करें, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए आप, वहाँ पे आपको फिजिक्स वाला ये कोर्सेज का लिंक मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक करो और मेरा कूपन कोड जो है VINAY300 यूज़ करना मत भूलिए, जिसको आपको यूज़ करने के बाद आपको इंस्टेंटली 300 का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा।
Hello friends, welcome to channel Masters of Botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह। अगर आपको याद हो कि पिछले वीडियो में मैंने जो है आपको CUET 2022 में जो क्वेश्चंस आए थे उनका डिस्ट्रीब्यूशन दिखाया था, और जहां पे मैंने आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो पूछे गए थे आपसे Plant Physiology से। तो ठीक है, तो Plant Physiology में आ, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। तो that means ये है कि मैंने आपको कंपैरिजन भी दिखाए थे वहाँ पे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, DU, इन सब के बारे में कि कैसे जो है Plant Physiology, ecology and environment और प्लांट टैक्सोनॉमी, ये तीनों जो टॉपिक्स हैं डोमिनेट करते हैं हर एग्ज़ाम में लगभग। तो अगर आप बहुत लोग पूछते हैं क्या प्रिपेयर करें क्या नहीं प्रिपेयर करें, तो प्रिपरेशन का मतलब क्या होता है, आप वही समझते हैं ना जो एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाता है मोस्टली उनके जो क्वेश्चंस आए वो आप कर लें। तो इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ जो Plant Physiology के क्वेश्चंस हैं वो, और जो मैं आपको सिलेबस प्रोवाइड कराता हूँ। अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन Plant Physiology से आया था, तो मैं इस वीडियो में Plant Physiology का जो क्वेश्चन आया था CUET में, वो आपको दिखाने जा रहा हूँ कि ये किन किन टॉपिक्स से आए थे Plant Physiology में भी। और मैं आपको एक ओवरव्यू सिलेबस भी देना चाहता हूँ जो मैं प्रीवियसली जो है अपने एक बुक में दिया था मैंने, वो मैं आपको इसमें दिखाना चाहता हूँ। मैंने एक BHU का बुक लिखा था जहाँ पे मैंने 2000 आ, करीब कितना था 2008 या समथिंग ऐसा था, 13 साल का मैंने वहाँ पे Question Paper Solve करा है उस बुक में। उस बुक का मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसे मैंने सिलेबस प्रोवाइड कराया था और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे जो है जो क्वेश्चंस आपके आए थे लगभग उन्हीं जो है टॉपिक्स से आए हुए हैं। तो एक जर्नल आप बहुत, जैसे बहुत लोग हैं CUET के जो भी पैटर्न है बदला ज़रूर है, बहुत कि स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कुछ कुछ जगह से, पर ऐसा नहीं है कि उसी के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है। सिलेक्शन जो होता है आपका बेसिक क्वेश्चन से ही होता है, बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता है कि नहीं पता है। तो मैं पहले आपको बता दूं, जो मेरा बुक था उसमें मैंने ये सारे जो टॉपिक्स हैं ये मैंने आपको बताए थे कि ये आपको पढ़ना ही चाहिए Plant Physiology के अंतर्गत, क्योंकि मैं Plant Physiology की बात कर रहा हूँ। जैसे pioneer वर्कर्स कौन है Plant Physiology में, उनका कंट्रीब्यूशन क्या रहा है, translocation of water, Casparian strip, apoplast and symplast, translocation of sugar, transpiration, guttation, hydathodes, root pressure, autoradiography, micro and macronutrients etcetera. मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, इसे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके, और छोटा करना पड़ेगा। ये रहा आपका पूरा, ठीक है, ये आपका है सिलेबस, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या तो अगर पॉसिबल होगा तो मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा इस, उसका, या तो मेरे ग्रुप में मैं आपको टेलीग्राम वाले में डाल दूंगा। ठीक है, तो अब हम आते हैं यहाँ पे, देखते हैं कि कहाँ कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। आ, तो हम चलते हैं सबसे पहले यहाँ पे, जो पहला क्वेश्चन है आपका, आपको पता है कैम स्पीशीज़ के बारे में है। कैम का फुल फॉर्म आपको पता है क्या होता है, क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। तो अगर आप सिलेबस देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे, ये मैंने यहाँ पे आपको सिलेबस में बताया था कि आपको क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म या कैम प्लांट पढ़ना। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से आया। दूसरा क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 58, यहाँ पे क्या लिखा गया है कि जो प्राइमरी होता है sugar source in translocation of phloem, तो ये किस टॉपिक से बिलोंग किया आपका, translocation of phloem. Translocation of phloem का मतलब फ्लोएम से क्या होता है, ट्रांसलोकेशन किसका होता है, sugars का होता है। तो ये रहा टॉपिक आपका। तो दो टॉपिक हो गए, एक तो क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म और दूसरा translocation of sugar. Third question की हम बात कर ले, क्वेश्चन नंबर 59, तो यहाँ पे भी है कि जो प्रिंसिपल फॉर्म होता है कार्बोहाइड्रेट का, जो ट्रांसलोकेटेड थ्रू फ्लोएम होता है वो क्या होता है, तो ये भी जो है वही सेम जगह से पूछा गया है।
ट्रांसलोकेशन ऑफ शुगर से, ठीक है। तो मैं इसको डबल वो कर देता हूँ, वन टू। तो यहाँ पे आपने देखा यहीं से ये क्वेश्चन है, वहाँ पे आपको बताया जाता है कि प्रिंसिपल फॉर्म क्या होता है, सुक्रोज होता है। अब मैं आपको बताऊँ ये वाला क्वेश्चन जो है द water splitting, ठीक, water splitting in photosystem second is mediated by metal. आपको पता है कि दो टाइप के फोटोसिस्टम होते हैं, फोटोसिस्टम फर्स्ट और फोटोसिस्टम सेकंड। और जो water स्प्लिटिंग होता है मतलब जहाँ पे एच टू ओ को ब्रेक करके ऑक्सीजन निकलता है, वो वाली कहानी कहाँ होती है, फोटोसिस्टम सेकंड के पास होती है। तो फोटोसिस्टम सेकंड का मतलब है कि जो ऑक्सीजन लिबरेटिंग वाला है वो क्या है आपका, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन जब आप पढ़ते हो वहाँ पे ये चीज़ आती है। तो यहाँ से हो गया, ठीक है। एक यहाँ से भी मैं लिख देता हूँ, देखिए सारे टॉपिक्स मैंने आपको बताए थे। और फिर आते हैं हम, आ, हाँ इसमें पूछा था आपका किस मेटल से होता है, तो जो अब आप water स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स के बारे में, एक्चुअली मैंने इसको अलग से भी आपको बताया था कि water स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स के बारे में आपको पढ़ना है, यहीं कहीं मैंने दिया होगा, आ, ये है या तो हाँ सॉरी ये ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, चाहे आप उसको ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स बोलो चाहे water स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स बोलो, ये आप दोनों में पढ़ेंगे, नॉन साइक्लिक फोटो फॉस्फोरिलेशन में और ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स में, या इसको क्या बोलते हैं water स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स, वहीं से ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट पे हम आते हैं the site of sucrose synthesis. Sucrose synthesis क्या होता है प्लांट में during the process of photosynthesis. तो देखिए ये आपका जो कैल्विन साइकिल है उसके बाद का प्रोसेस है। जब आप कैल्विन साइकिल पढ़ते हो, कैल्विन साइकिल क्या है, डार्क रिएक्शन है। पहले लाइट रिएक्शन होगा फिर डार्क रिएक्शन होगा। डार्क रिएक्शन में जो आपका शुगर बनता है उसको, उसका फ्यूचर क्या है, उसका फ्यूचर क्या है, वो जो है सुक्रोज में कन्वर्ट होगा, या जो भी है ग्लूकोज हर जगह लिखा रहता है उसमें कन्वर्ट होगा साइटोसॉल के अंदर, ये क्लोरोप्लास्ट में ही नहीं होता, तो वहीं का है ये डार्क रिएक्शन अगर आप पढ़ोगे डिटेल में। फिर आओ, आओगे आप क्वेश्चन नंबर 62 जो आया था 2022 में, स्टोमेटल ओपनिंग किससे स्टिमुलेट होता है, ब्लू लाइट। तो देखिए स्टोमेटल ओपनिंग पहली बात तो ये कहाँ पे आप पढ़ोगे, जब आपको पढ़ना पड़ेगा क्या, Transpiration. ओके, जब आप Transpiration पढ़ोगे उसके अंदर स्टोमेटा जो ओपन होता है, इसमें कई सारे हाइपोथेसिस वगैरह दिए गए हैं, तो उसमें एक ब्लू लाइट का भी वो आता है कि हाँ ब्लू लाइट द्वारा क्या होता है, स्टोमेटल की ओपनिंग होती है। क्वेश्चन नंबर 66 पे आते हैं हम। देखिए यहाँ पे ये है results of active cell division. वैसे ये Plant Physiology और एनाटॉमी से ओवरलैप करता हुआ है, पर ग्रोथ भी है यहाँ पे, दोनों चीज़ें हैं। तो ये कि ये एक जर्नल क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जर्नल आपके नॉलेज के ऊपर। ये वैसे कहीं बहुत ऐसा टॉपिक्स आपको मतलब थ्योरी में नहीं देखने को मिलेगा, तो जर्नल है कि हाँ जो एक्टिव रीजन्स होते हैं सेल डिवीजन के एनाटॉमी में आप ये देखेंगे। और जो ग्रोथ होता है वो हमेशा से बताया जाता है कि इरिवर्सिबल इंक्रीज होता है वॉल्यूम या साइज में, तो ग्रोथ भी एक जर्नल क्वेश्चन है।
और ऐसे ही यहाँ पे 68 जो क्वेश्चन आया था ये भी वही है कि growth is an irreversible increase in volume और साइज। और फिर आगे आते देखिए एनाटॉमी से भी यहाँ पे था सूट एपिकल मेरिस्टेम में, तो ये दो दो को मर्ज। पहले जो क्वेश्चन है CUET पेपर में आप देखोगे कुछ क्वेश्चन है जो डायरेक्ट पूछे गए हैं और लास्ट में जो क्वेश्चन है पीछे के क्वेश्चन है वो कॉम्प्लेक्स है, वहाँ पे एक या दो टॉपिक को मिक्स करके क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं, ठीक। तो ये ऐसा ही एनाटॉमी और Plant Physiology से मिक्स है ये, ठीक। तो ये भी जो Plant Physiology से था, पर यहाँ पे ग्रोथ का जो है वो जर्नल चीज़ें पूछी गई हैं। फिर आप आओगे क्वेश्चन नंबर 69 में, यहाँ पे आपसे पूछा गया है साइक्लोसिस या साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग जो होता है इंडिकेशन होता है एक्टिव मेटाबॉलिज्म का। तो ये भी आप पढ़ोगे ग्रोथ वगैरह में भी, जैसे आप जर्नल चीज़ें पढ़ते हो उसमें ही ये बताई जाती हैं कि जो लिविंग सेल होता है वहाँ पे साइक्लोसिस होता है उस सेल के अंदर, या तो साइटोप्लाज्मिक इंटर स्ट्रीमिंग होता है, ये लिविंग सेल की प्रॉपर्टीज़ होती है, ठीक है। और ये भी बेसिक है, मतलब ये आप कह सकते हैं कि ये सभी लोग नहीं कर सकते इन क्वेश्चंस को, क्योंकि ये जनरली आपको पढ़ाया नहीं जाता है। तो ये ग्रोथ एक आप हाँ एक चीज़ नोट कर लीजिएगा, ये जो क्वेश्चंस हैं तो ग्रोथ लिविंग सेल की प्रॉपर्टी क्या होती है, लिविंग सेल की प्रॉपर्टी और ग्रोथ वगैरह की, तो लिविंग सेल और डेड सेल में आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे ये आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम आते हैं 70 पे। 70 में आप देखोगे तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया था लेटरल हेट्रोजेनिटी से, जहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है थिलाकॉइड कॉम्प्लेक्सेस का उनके बारे में पूछा गया था। तो फोटो सिस्टम सेकंड यूनिट है, तो मतलब वहाँ पे फोटो सिस्टम फर्स्ट यह है, फोटो सिस्टम सेकंड है, आपका एटीपी सिंथेज है। तो थीलाकॉइड में आप देखोगे ऐसे ऐसे थीलाकॉइड का स्ट्रक्चर आप देखते हैं तो ये वाले जो रीजन्स होते हैं इनको एप्रेस रीजन बोलते हैं, और जो स्ट्रोमा के कॉन्टैक्ट में होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, नॉन एप्रेस रीजन। तो इनका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो लेटरल हेट्रोजेनिटी है। तो ये आपको कहाँ पढ़ने को मिलेगा, ये देखिए ये जो टॉपिक है यहाँ पे बताया गया है ऊपर ही, ये लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्सेस जब आप पढ़ोगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये पढ़ने को मिलेगा कि जो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्सेस होते हैं इनका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है। ये भी आपको थोड़ा सा वो लगेगा, मतलब जो है थोड़ा सा टफ ये टॉपिक था। क्वेश्चन नंबर 71 पे हम आते हैं। यहाँ पे था जो एपिकल बर्ड है डिकैपिटेशन का, वहाँ पे एपिकल डोमिनेंस खत्म हो जाता है। तो ये जब आप हार्मोन पढ़ोगे ऑक्सिन के बारे में तो वहाँ पे आपको मिलेगा। तो हार्मोन तो मान लो क्लियर है आपका कि हार्मोन तो श्योरली हर जगह दिया होता है। तो यहाँ पे जैसे ये है जो फिजियोलॉजिकल रोल्स हैं ऑक्सिन का, Gibberellin का, Cytokinin का, एथाइलिन का, ये इंपॉर्टेंट हैं, ये हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे ऑक्सिन से आपका पूछ लिया था, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं और नीचे देखते हैं क्वेश्चन नंबर, ये हो गया आपका 71, 70, 80 वाला जो क्वेश्चन था ये भी पूछा गया था। यहाँ पे देखिए C4 plants के बारे में, वहाँ पे कार्बोक्सिलेशन कैसा होता है, तो C4 acid, C4 plant, total ये क्या है आपके सी फोर एसिड, मतलब सी फोर साइकिल के बारे में पूछ लिया गया था। तो जैसे यहाँ पे आपने कैम के बारे में देखा था, वैसे ही एक क्वेश्चन है आपका कौन सा, C four plant. So C three plant, C four plant, ये सब इंपॉर्टेंट है, इनके बीच में कंपैरिजन आपको आना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्या है, वही है जो एग्ज़ाम में आ गया वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैंने आपसे बताया कि अगर आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो जो भी टॉपिक्स हैं दिए गए हैं वो आपको आने चाहिए, जर्नल आने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 82 पे आते हैं, फिर देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन से ही क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे दो हार्मोन एक्चुअली एक्सिस ऑक्सीजन भी है और एब्सिसिक एसिड का भी है, एथाइलिन का भी है। तो लीफ एब्सिशन एक टॉपिक है, वो आप पढ़ोगे जहाँ पे वो है जैसे एब्सिसिक एसिड का वो पढ़ोगे आप, इसका वर्क क्या है, तो वहाँ पे आप देता है कि हाँ ये लीफ एब्सिशन में हेल्प करता है, और ऑक्सीजन का भी जैसे है डीले करता है, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट में आप पढ़ोगे ऑक्सीजन का फंक्शन क्या होता है। तो एब्सिसिक एसिड जैसे है प्रमोट करता है लीफ सेनेसेंस को, तो वहाँ पे ये भी लिखा रहता है कि वो इंडिपेंडेंटली करता है या किसी के हार्मोन के कम उसमें करता है, कॉम्बिनेशन में करता है, तो ये चीज़ें आप ध्यान रखोगे। तो ये भी हार्मोन से था। उसके बाद आप आ जाओ क्वेश्चन नंबर 83 पे, तो यहाँ पे तो ये भी जर्नल क्वेश्चन आपको दिया गया था कि हाँ ऑक्सीजन से एल्गल फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन निकलता है, ये तो आप जानते ही हो। तो एरोबिक बैक्टीरिया ऑक्सीजन लविंग होते हैं। कमेंसलिज्म, ये देखिए इकोलॉजी से यहाँ पे मिक्स कर दिया गया था, कमेंसलिज्म अमेंसलिज्म। तो इकोलॉजी भी हम आ, वो वीडियो लेके आएंगे, उसमें भी आपको बताएंगे कि मैंने क्या सिलेबस दिया था। तो ये हो गया आपका Plant Physiology. और देख लेते हैं एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे नाइट्रोजन कह रहा है मेन एलिमेंट होता है प्लांट के ग्रोथ के लिए। तो यहाँ पे जब आप Plant Physiology पढ़ते हो या बायोकेमिस्ट्री एक्चुअली वहाँ पे, क्योंकि जो एमिनो एसिड्स होते हैं या बायोकेमिस्ट्री के अंदर पढ़ते हो, हार्मोन जो है कोफैक्टर्स वगैरह भी बायोकेमिस्ट्री के अंदर आप पढ़ते हो, पर क्लोरोफिल वगैरह हो गया है, जो एनर्जी मॉलिक्यूल्स होते हैं प्लांट में वो, तो ये कि जनरल क्वेश्चन है कि नाइट्रोजन कहाँ पे पाया जाता है, ठीक। उसके बाद 95 पे आओगे तो ये देखो ये भी हार्मोन से क्वेश्चन है, हार्मोन्स से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, एथाइलिन Gibberellin. तो यहाँ पे ये देखो कि इनके केमिकल नाम क्या है, तो वहाँ पे आप इन, ये तो ऑक्सिन Cytokinin जनरल टर्म है, ये इनके कितने टाइप होते हैं, इनके केमिकल नेम्स क्या हैं, ये आपको आने चाहिए। तो ये था पूरा आपका, आ, मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन से क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे गए थे, और मैंने जो एक जर्नल सिलेबस दिया था ये आप Plant Physiology का ये टोटल पढ़ के जाइएगा, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे एमसीक्यूज आते हैं Plant Physiology में, क्योंकि ये सबसे बड़ा टॉपिक था। मैंने आपको दिखाया कि पिछले बार जो पूछा गया था, और मैंने कंपैरिजन भी आपको दिखाया कि plant taxonomy, ecology, environment, plant physiology, they are the most important topics currently, uh, for all the MSc entrance examination. So you should prepare for the sub topics which is given in the topic plant physiology. Okay, so ठीक है, करते रहिए, पढ़ते रहिए अच्छे से। मिलते हैं हम आप, हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। देखते रहिए Masters of Botany and thank you for watching this video.